अंदुशक नियम्ती करने में कोई समस्य नहीं नई शिक्षानीती 2020 में अंदुशक शिक्षकों को नियमित करने का प्रावधान है विक्रम सिंग आई जानते हैं विस्तारपूर क्या कहा है प्रद्शादधक्ष ने नवस्कार आप देख रहें अंदुश्यक निउज जो आपके संगर्ष्ट का सच्चा साथिया पर एक ब्रिकिंग निउज है पोसर 2020 में नई सिथ्षा नीती आई थी और नई सिथ्षा नीती में हम अनुदेश को पोसर नियमित करने की बात कही गई हमारे सारे विसेव को मुख विसेव बनाते हुए नियमित करने की बात कही गई है तो हम उत्तर प्रदेश सरकार से सर यही निवेदन करते हैं कि उत्तर प्रदेश सरकार चुकी हम सर नई सिथ्षा नीती 2009 के अंतर गताए आए और जो नई सी चाह नीती का जो राजपत्र जारीया, सर, उसमें केवल दो ही पद रहे हैं, सहाय का ध्यापक और अनुदेशाट तो हम सर सरकार से निवेधन करते हैं कि हमका आरा जो प्रमुक मांगे नियमितिकरन, हमको उत्तर प्रदेश सरकार नियमित करें और जब तक उत्तर प्रदेश सरकार को नियमिती करन में समस्या है वो थोड़ी लंबी प्रक्रिया है तब तक कम से कम हमारा मांदेश सर इतना हो जाए कि जिससे हम आरा रोटी डाल की ब्यवस्था सर हो जाए तो उत्तर प्रदेश सरकार से हम दो हम, हमारी पत्नी, हमारे बच्चे, हमारे माता-पिता, इनकी सिख्छा की बेवस्ता हो जाए, माता-पिता के दबादारू की बेवस्ता हो जाए सर, और हम छे लोगों का जो परिवार है, उत्तर प्रदेश सरकार से हम यही निवेदन करते है कि उत्तरपरदेश सरकार कम से कम हमें इतना दे कि हमारा छे लोगों का परिवार का इवन यापन हो सके सब्सक्राइब करते हैं सर कि हम 11 वर्स हो गए हमारे सर लेकिन आज भी हमारी नौकरी सर सुलक्षित नहीं है जैसे सो से एक भी बच्चा कम होता है हमकों नौकरी से निकाल दिया जाता है तो हम सरकार से निभेदन करेंगे कि हमारी नौकरी को सुलक्षित किया जाए हमारे जीवन को सुलक्षित किया जैसर और आसा है जैसे मानिय विधाइक जी का साथ मिल्ला है मानिय विधाइक जी क टेबलेट है नियमिति क्रन समाठान के मानिवी भिधायद के माध्यम से निवैदान करेंग मिल जात कुर। समाठान हो जाएगा वक्रम सींग कवारा कि नई शक्षानीति के दोवारा नाहीं शक्षानीति में अंदुष्ण शिक्षकों को निमत करने का प्रापदान है उसमें पॉइंट है और सबसे बड़ी दवा है उनकी अगर निमती करन जैसी टेबलेट उनको मिल जाएगी तो उनकी समस्त बीमारियों का इलाज हो जाएगा उनकी समस्त समस्याओं का इलाज हो जाएगा जो कि अब होना चाहिए अब बस यही गवाल लगा रहे हैं सभी लोग गुमानिय मुकमंत्री जी उन्हें नियमती करण का तुफ़ा दे जो की वहतर होगा लेकिन यहां पर अभी कुछ कहना जल्द बाजी होगी अभी बस इंतजार करना है धरे बना के रखना है और इश्वर से प्राक्नाएं करते र सबड़ेनी होगा अब यह तैय हो चुका है अवलग है कि कुछ बहतर होने जारा हैं अंदिशक शिक्षणों की जीवन में छिक्षा मित्रों के चीवन में मानि मोकमंत्री जी लगातार प्रयास रहता है उन्होंने अपने अधिकारियों को बोल दिया है लगातार वों उस प प्रशासन में बार्था करने में इनकी सबन में तो कुछ ना कुछ बहतर अवश्य होगा ऐसी हम उमीद करते हैं आप देख रहे थे अपना पसंदी दे चैनल अंदेशक न्यूज मिलते किसी और खास अपडेट के साथ अब तक के लिए अपना ख्याला की जैन जवार्थ बंदे बातरम सत्वे बजायते